तालीब जाओ? तालीब जाओ? तो सुनी तुम्हों बजा देखे? कब बढ़ीगे? कब बजाओ? देखो भाई, जिलुप ये बजादेगे तहु हो बजादेगे देखे? नब जाओ? चाय पी रही जैसे माठा पी रही माठा यह पुराना अदमी इसको तुम्ही सम्झाव भी था तुम्हारे लखनेव का माइटा रहा हम का जेंदे भीया किसी गाउं किसी देश का पंगा ने अपन दिवता दो जुरिया मनी डारे पारन तुसरे कहां घुसेरे गूंगी आये साब एक छोटा दा कट्पी शीए जोटा जागा जागा अधे जी करिका छला तुम्हेरे जान रे जाले अधे जाले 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 ना ये उपर इसे इसे काने ये राउल भाया का आदे अजसे तो का रहा हूं क्या मेरे जी गर का धल्ला तो मेरी जान रे तुझ पे मैं कर दो अपनी जान कुर्वान रे और मेरे नादा कलिवारी की गर जान कुर्वान अब हम लोगों को क्या होगा कर दो कर दो मेरे नाजे कली हो मिसरी की डलीये दनीग्वादें का जोर राधी बोहां तुझ पूलिया हुष्टो अवारों एड़ा ठीला आथे दोलसा एक रिसी रावल भी आनंद देने के लिए कटपी लेगी कटपी तो दूसरी हमने निकाली थी चूंकि मामला सीरियस चला तो इसको मैं सीरियस ही पहुचा देता लेकिन हमने कर थोड़ा हलका कर दिया है क्यों मुकिस भी है तो हलका हो रहा है एक रिषी एक प्रच के नीचे तपस्या कर रहे थे अब ध्यान मगने थे और बंदर वाकई में बंदर होता है अब वह एक बंदर देख रहा है कि पूजा कर रहा है बंदर ने अपना काम सुन किया जाकर उनकी जटाओं में डाल बहुत है जिसे लेकर मुनी एक हजार साथ तक घूमते रहे और कहते रहे एक हजार वर्स तक वो डाल विसी के सर में बंदी रही और कहते रहे क्या अब तुमने हस दिया अब तुमने हस दिया हाँ अब यह अंदर से अंदर के बार नहीं है पूचा अब लोग के मेरे की नजर में यह माई पिटिया है लेकिन सिवनन तुम पान के साथ चाहे भी थे अब निकला तो पुसीद होगी हाँ चाहे में पान बोर बोर के खा रहा है आए आए साथ मुनिवार अरम मुनिवर मचा मैं हल्ला पंधी सर पे डाल है आकर जो इसको खोले माई का लाल है हिए है है कोई है कोई है कोई तोहां किया में हिंती इसको खोले माई का लाल है एक चाल इतनी चली रे ताल एक ना कली चाल इतनी चली रे ताल एक ना कली हाल मेरा बेहाल काँठी खोलते वो काँठी खोलते पंधी जो मेरे बालों में डाल वो काँठी खोलते एक चाल इतनी चली रे ताल एक ना कली हाल मेरा बेहाल काँठी खोलते एक चाल इतनी खोलते पंधी जो मेरे बालों में डाल काँठी खोलते एक चाल इतनी खोलते पंधंगों मेरे बाले पंधी खोलते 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 དསར དེ དེ ཁགསར དེ ཁྱེ དེ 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 ནར དེ ཕང but here यह यह सुद्ध गाना और बजाना ऐसे आओ और किया किसी की राह में काटे नहीं बोया करते किसी की राह में काटे नहीं बोया करते अब कहर लोट के आया नहीं रोया करते अरे कौन आएगा अंधेरी सी तेरी दुनिया में अपनी किस्मत पर यू बेवजा नहीं रोया करते काफी बात जीत कर ली आपने आप हमसे बात ही कहां करते बात तो आपकी सिवानन सोनी जी से हो रही कह रहे है अभी मंदना आएंगे अभी इसाफ किताब होगा इनका एक बात और गहीं अपनी सास से बिलवा देना हम बार बार कहते हैं जहां मिलते हैं वहां कहते आपने अगर मेरी सासु माता को देखा नहीं तो देख लो जाकर सासु माता को देखकर ही आपनी सांस फूल जाएगी यह बात रुख जाएगे देख नीजे दाजा कानपुर से मंधना कोई दूर नहीं इस बार मिल लेना खुद आपको घर उला रहे हैं और बात भी करवा देंगे हाँ बिल्कुल चलिए स्वागत है और जो भी आपने जवाब दिया है बढ़िया है कुछ नहीं कहूंगी क्योंकि बहुत परिसान हो गए अड़ा जूका कंटक होई गवाँ अड़ा वो अड़ गया है कहरे निकाल दिया है निकल नहीं सकता दादा काल नेम तो बहुते परिसान निकल सकता ही नहीं है उसमें आपको मेहनत करनी पड़ेगी समझाओ ये मेरा दावा है एक बार नहीं जब कई बार उसमें बिचार किया जाएगा तब कहीं एक लाइन आएगी आपसे तब उसमें निकल पाओगे बाकी आप कुछ भी कहें हवा हवाई चाहे जितनी कर ले और जवाब नहीं है उसका और जो भी आपने जवाब दिया है मैं कुछ कहूंगी नहीं बिल्ली मौसी बता रहे थे भवानी की बहन है मौसी किनकी किनकी हमने बोले लात और भवानी की बाते नहीं की है साधार सी बात है कि अगर चंदा सारे जगत का मामा है तो इस जग में बिल्ली को मौसी क्यों कहा गया है समझो यह बात थी कह रहे तामरा फलाने पूरी बात बताने की जरूरत रहे क्योंकि जो प्रसंग आप बता रहे है दादा जी वो प्रसंग ही नहीं है घर में जा करके इसको धूनियेगा या आखिर बिल्ली को मौसी क्यों कहा जाता है घर में जाके पकड़ियेगा इसको या तो बिल्ली को पकड़ के पूछ लेना का है तुमको मुसी कहा जाता है पूछ पकड़ ले और रही बात आप हसी उड़ा रहे हैं कि हमनी तरफ देखो चल के कितने खाली हां खाली पड़े हैं मेरा पहला टुकड़ा सत्रंज का बधा हुआ है हाहा हा समझें के नहीं समझें भार बिण सब्सक्राइब समझाय नहीं तो कोर्षचिंग कर लें टुकड़ा सुनीज पहले दादा जी चिलाने की जरूरत ने फहले क्ने क्लेकर पंत सुनीए मेरी कह क्या रही थी एनवा पकड़ नहीं पार है मैंने का शायद क्योंकि आपने एक बात पकड़ी है, मसुसी के पीछे पड़े, कह रहे हैं कि गंगा की धार अकेली रहती है, श्रीमान जी गंगा की धार वहां अकेली नहीं, गंगा की तीन धार आये हैं, और जहां तीन हैं वहां अकेले की बात कैसे होगी, आप लोग विचार करिए, एक नहीं तीन धार आये, आपके कहिने से बात थोड़ी न बतल जाएगी, शुथा नहीं हो जाएगा, मोटी हलते बतले, गंगा तो एक है वहां, मकर जिस समय वो निकली वहां पर तीन धार आये ह उसकी, एक नहीं है वहां, पहले समझी है तो, कहां जा रहे है, विचार बिमर्ष करे जार रहे है, के घोडा हाथी, उत्वा पैदा, मंद्री और वजीर रहे, इसमें सत्रंजी का काम चल लाए है, वो लोग सत्रंजी खेलते हैं, या कभी या कभी आपके लिए निकली आप भी देखा सुना है, उसमें ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा, और बाद साहा की हर खितुमत में, निर्धन यार फखीर रहे, घर जा के बिचार करिए, बस एक मियान में तलवार अकेली रहती है, पिसे इसता इस बात से नहीं है, तो सिंघासन पर सुल्टान एक अकेला रहता है, दादा जी, दिन करने को दिन मान, एक अकेला रहता है, और जब होता अंतिम प्रस्थान एक अकेला रहता है, क्योंकि वैसे आप इतना परिसान हो गए है, चलिए, आईए आपके टुकड़े की और चल रही हूँ, चलो कोई दम नहीं बेटा, जीगर का छला, गाया है हरियाना वालों ने, या गाया, अर मेरे जीगर का छला, तू मेरी जान वे, यहाह! वाह! वाह! झापते! वाह! वाह? यहा! मेरे जी गर का छल्ला तू मेरी जान वे तुझ पे कर दू मैं सारा जग पुर्बान वे तो मेरी नाज़क कलीरे मेरी घुड की डली तुझे मैं तेरी लादू पाजेब राजी बोल जा तुझे मैं तेरी लादू पाजेब राजी बोलता बाजी बोलना तो मैं पेरी बाजे बाजे बोलना बाजी बोलना बढ़िया बाद आपके माध्यम से आई है एक आप तर कोर कर रहे थे संतोस अगर आप संतोस लिखिये तो उसमें कौन सा लास्ट मिसा होता है संतोक तो उसको क्या पढ़ेंगे आप संतोस पढ़ेंगे के संतोक पढ़ेंगे पढ़ेंगे संस्क्रत प्यागरण का एक सूत्र कहता है खकारो सकारो नास्ति भेदा लिख लिए इसको यह काम देगा और क्या आई चस्मे में चला गया नंबर डाउन हो गया है खकारो सकारो नास्ति भेदा इसको पहले आप समझे पदम भया इनको समझाइए दादा इस बार भी नहीं पकड़ पा रहे हैं फालतु मेंने बोलो क्योंकि कहते हैं कि ग्रंथ के साथ जो छेड़कानी करता है उसका क्या हुआ है आप भी जानते हैं बाकि अकारो मकारो आप अपने पास ही रखिए जो ग्रंथ में हैं जो संस्कत प्याकरण में दिया गया है वह मैंने आपको बताया है बाकि आप जो कुछ कहें वो अच्छा है आईए मेरी ओरस सुनिये गा आप ने कहा है इनकी आदत है जब हम गाते हैं तो उचलते रहते हैं बोलते गनते हैं जब कि हम ऐसा काम नहीं करते दादा जब आप काते हैं तो हम बिल्कुल सांथ बैठते हैं और कलाकार को हमेशा गंभीरता से पेश आना चाहिए आपकी तो उमर हो चुकी है फिर ये लच्छन है पता नहीं जवानी में क्या कर रहे होगे आपने कहा है के गाठी खोल दे आपने कहा है तो हम सुनियेगा गाठी में फोल गई हूँ आपने कहा गाठी खोल दे तो मैं खोल रही हूँ सुनिये आत्मा आपकी हरी भरी हो जाएगी कैसे गाठी और कहां पर खुली इसको मैं नहीं आपी जांते हैं और क्या कहना गंगा से ही पुर्खों को तरना ततकाल है यहो भागी रत ने प्रयास किया कि गंगा को कैसे भी लाना है जिससे मेरे पुर्खे तरड तरड हो जाएं तर जाएं तो कहना पड़ा क्या अरे गंगा से ही पुर्खों को तरना ततकाल है गंगा मुझे को दे दोश्यू रूप जिन का पाल है यहो एक एक शक्त एक एक लाइन नोट करिएगा अगी रत ने तपस्या की प्रसंता में जो वो चाहते थे वो हुआ और क्या मगर गंगा को समाले कौन कौन वहां से तो आ गई मगर इस गाठ में लेपेटी गई हाँ केरी बाह सुनिएगा कहना भावना थी भली खिली मन की कली बोले नाथ ने भी देखा कि ये भत अच्छा सोच करके आया है इसलिए भावना थी भली खिली मन की कली दिये स्यूजी ततकाल गाठी खोल के बोले नाथ की जटा को आपने देखा हो गाठे को लाई वो भंदा वो गाठ खुलती चली गई है सुनिए अरे भावना थी भली खिली मन की कली दिये स्यूजी ततकाल गाठी खोल के तो गाठी खोल के भागी रद हुए निहाल गाठी कोल के दाठी कोल के ततकाल गाठी खोल के भागे रद दाठी कोल के दाठी कोल के अ.. बहुत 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 ने लेजी खोल के दुनौट यहो रद आठी को ... यह आपकी